वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका दीनी भाई affukhan उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से। तो सामाइन, आज का जो हमारा जो उन्वान है वीडियो का वो बहुत ही एंटिक है। और आज एक भाई का हमारे पास फ़ोन आया, उन्होंने कहा कि जो मेरी हलक है उसमें पानी हम पी रहे थे तो वो अटक रहा था, फंस रहा था। तो उनके एक मोहल्ले के मौलाना साहब ने उनसे कहा कि जो पानी है, पानी को उंगली से काट के अगर पी लोगे जुमेरात को तो तुम्हारी जो हलक है वो ठीक हो जाएगी। तो उन्होंने हमसे पूछा कि क्या ये बात साबित है? तो मैंने कहा भाई ये बात तो साबित एकदम नहीं है। तो खैर उनके मौलाना से बात हुई तो उनके उनके मौलाना कह रहे हैं कि नहीं, ये जो तरीका है हमारे बुज़ुर्गों ने बताया है। अब पता नहीं भाई ऐसे ऐसे जो इलाज हैं कि पानी को उंगली से आप उसको तीन बार काटें या सात बार काटें और उसको जुमेरात वाले दिन उसको पी लें, तो जो हलक में आपके जो पानी अगर वो अटक रहा है, फंस रहा है, तो उससे फ़ायदा आपको हो जाएगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ये जो चीज़ है ना, ये एक तरीके का टोटका है। अब जैसे ये पानी है, ठीक है, पानी अगर आपके हलक में मान लीजिए कुछ अटक रहा है, फंस रहा है, गड़ रहा है और आपको तकलीफ़ है, तो आप जाएं डॉक्टर के पास। और डॉक्टर के पास जाने से पहले आप अगर चाहें तो जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमको इलाज बताया है दम करने का, वो दम कर सकते हैं। यानी कि हम सूरह फातिहा दम कर सकते हैं, सूरह फ़लक, सूरह नास, इसको दम कर सकते हैं, या जो भी बातें अल्हम्दुलिल्लाह हदीसों में आई हुई हैं, जो जो पानी पे पढ़ के हम दम कर सकते हैं या ख़ुद पे दम कर सकते हैं, तो वो चीज़ें इलाज हम कर सकते हैं। लेकिन पानी को पानी भरना और उसमें उंगली डाल के पानी को काटना इस तरीके से, ये पानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो इस तरीके से पानी को काट के पीना छः बार या सात बार, तो ये शरीयतन जायज़ नहीं है। ये एक टोटका है और, और जो ये टोटका है इसका दीन इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो अगर किसी हमारे भाई के मान लीजिए हलक में पानी उसके अटक रहा है, फंस रहा है, या कोई चीज़ वो खा रहा है, पी रहा है तो उसके अटक रहा है, फंस रहा है, ये दिनों में हो जाता है, मौसम जब ये चेंज होता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है भाई। वो दम करे पानी के ऊपर और उस पानी को पी ले, या अपने ऊपर दम करे, या जहाँ पे उसको तकलीफ़ है वहाँ पे सीधे हाथ को रख के तीन बार सिर्फ इतना पढ़े बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, तो उससे भी उसको इंशाल्लाह काफ़ी आराम हो जाएगा। और वो जाके जो अच्छा डॉक्टर हो उस डॉक्टर को जाके परेशानी बताए कि उसकी हलक में जो खाना है, पानी है, अटक रहा है, गड़ रहा है, फंस रहा है, तो उसकी दवा दे दीजिए, तो वो आपको इंशाअल्लाह दवा दे देगा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मर्ज़ी से वो जो दवा है उससे शिफा आपको मिल जाएगी। लेकिन ये पानी को पढ़ना और पानी को सामने रखना और उसको तीन बार काटना जुमेरात वाले दिन या सात बार उसको काटना और उसको पीना, पीने से जो आपका जो वो पानी अटक रहा है, खाना अटक रहा है, जो हलक है वो आपकी खुल जाएगी। तो ये टोटका, इसका ना तो मेरे भाई कुरान में सबूत है, ना ही hadees में सबूत है। तो जो ये टोटका टाकी है, बिना इल्म के हमें इस टोटके को नहीं करना है। पता नहीं ये क्या है मेरे भाई, किसने बताया है, क्या इसका लॉजिक है, कोई पता नहीं। उल्टा मेरे भाई आप खुद देखिए, जो इंसान पानी में उंगली को डालेगा तो जो उसके नाखून है, हो सकता है उसकी जो गंदगी है वो पानी में आ जाए, हैं। मतलब टोटके भी ऐसे ऐसे चल रहे हैं कि जिसका कोई साइंटिफिक तौर से ना कोई फ़ायदा ना कुछ। और आप खुद बताइए, गले में दर्द हो रहा है तो पानी को कैसे हम काट देंगे उंगली से? पानी कोई क्या मतलब वो कोई चीज़ क्या वो सॉलिड है क्या? पानी तो पानी है, इसको कोई काट कहाँ से सकता है? अरे कोई चीज़, कोई सब्जी हो या कोई भाजी हो या कोई कोई सॉलिड चीज़ हो तो उसको हम काट भी दें, वो भी चाकू से, उंगली से पानी को काटना है, अल्लाह अकबर। तो ये सब मेरे भाई जो टोटका है, इसका दीन इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। पानी है, आप इसमें दम करके इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इंशाअल्लाह इसको अल्हम्दुलिल्लाह शेयर करें और जो ये जानकारी है, इल्म है, इसको लोगों तक आप पहुंचाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything.